आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं प्रशांत सेंगर। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। केंद्र सरकार सभी राज्यों को पोषण युक्त चावल उपलब्ध कराएगी। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने दी प्रस्ताव को मंजूरी। मुख्यमंत्री ने कहा, प्रदेश में स्थापित हो रहे उद्योग स्थानीय युवाओं को रोजगार में दें प्राथमिकता। प्रदेश के महाविद्यालयों में इस वर्ष भी नहीं बढ़ाई जाएगी फीस। और जूनियर महिला वर्ल्ड कप हॉकी में भारत पहुंचा सेमीफाइनल में, नीदरलैंड से कल होगा मुकाबला। और अब समाचार विस्तार से। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली और एकीकृत बाल विकास सेवाओं के लिए सभी राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों को पोषण युक्त चावल की आपूर्ति को मंजूरी दे दी है। नईदिल्ली में कल हुई मंत्रिमंडल की बैठक के बाद सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने बताया कि इसे 2024 तक चरणबद्ध रूप से लागू किया जाएगा। उन्होंने बताया कि भारतीय खाद्य निगम और राज्य एजेंसियां पोषण युक्त चावल की आपूर्ति और वितरण के लिए अट्ठासी लाख टन से अधिक चावल की खरीदी कर चुकी हैं। श्री ठाकुर ने बताया कि इस चावल की खरीदी पर प्रतिवर्ष आने वाला लगभग 2700 करोड़ रुपए का खर्च केंद्र सरकार वहन करेगी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि प्रदेश में निवेश कर रही औद्योगिक इकाइयां स्थानीय युवाओं को रोजगार में प्राथमिकता दें। श्री चौहान ने कल धार जिले में बदनावर के निकट नवीन औद्योगिक इकाई के भूमि पूजन कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि जिन स्थानों पर उद्योग लग रहे हैं उनके आसपास निवासरत युवाओं को आवश्यक प्रशिक्षण उपलब्ध कराने तथा उनके कौशल उन्नयन में औद्योगिक इकाइयां तत्परता के साथ काम करें। करीब 800 करोड़ रुपए की लागत से स्थापित हो रही इस इकाई में 2000 लोगों को रोजगार उपलब्ध हो सकेगा। केंद्र सरकार ने कल से निजी टीकाकरण केंद्रों पर 18 वर्ष से अधिक आयु के लोगों को एहतियाती कोविड टीका उपलब्ध कराने का निर्णय लिया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि 18 वर्ष से अधिक के वे सभी लोग जिन्हें दूसरा कोविड टीका लगाए 9 महीने पूरे हो चुके हैं, एहतियाती डोज लगाने के पात्र होंगे। देश में अब तक 15 वर्ष से अधिक आयु के लगभग छियानवे प्रतिशत किशोरों को पहला टीका लग चुका है, जबकि तिरासी प्रतिशत लोगों को दोनों टीके लगाए जा चुके हैं। वहीं दो करोड़ चालीस लाख से अधिक एहतियाती डोज पात्र श्रेणी के लोगों को भी लगाए गए हैं। इसी तरह 12 से 14 वर्ष आयु के 45 प्रतिशत बच्चों को भी पहला टीका लग चुका है। भारतीय रिजर्व बैंक ने अपनी प्रमुख ब्याज दरों में कोई बदलाव नहीं किया है। रेपो दर चार प्रतिशत और रिवर्स रेपो दर तीन दशमलव तीन पांच प्रतिशत पर बनी रहेगी। वित्त वर्ष 2022-23 में पहली द्विमासिक मौद्रिक नीति समीक्षा बैठक के बाद मुंबई में पत्रकारों से बातचीत में रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास ने आज ये घोषणा की। उन्होंने बताया कि समिति ने सर्वसम्मति से उदार रुख अपनाने का फैसला लिया है। पिछली दस बैठकों में समिति का यही फैसला बरकरार रहा है।
गृहमंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने कहा है कि प्रदेश में पुलिस अधिकारी और कर्मचारियों को आवास उपलब्ध कराने के लिए सरकार प्राथमिकता के साथ काम कर रही है। विगत दो वर्षों में निरंतर पुलिस आवास गृहों के निर्माण का काम किया जा रहा है। कल शिवपुरी जिले के फतेहपुर में अड़सठ पुलिस आवास गृहों का लोकार्पण करते हुए उन्होंने कहा कि प्रदेश में सभी वर्गों के लिए कल्याणकारी योजनाएँ बनाकर उनका सफल क्रियान्वयन किया जा रहा है। इससे प्रदेश के सर्वांगीण विकास के साथ ही जनता के आर्थिक सशक्तिकरण में भी मदद मिल रही है। समाचारों में वक्त हो चला है एक छोटे से अंतराल का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या AIR news ऐप पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का प्रादेशिक समाचारों में स्वागत है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आगामी 11 अप्रैल को रायसेन जिले की गैरतगंज तहसील के ग्राम कहुला में राज्य स्तरीय जल संसद कार्यक्रम में शामिल होंगे। श्री चौहान इस अवसर पर वर्चुअल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जलाभिषेक अभियान के अंतर्गत किए जाने वाले कार्यों का प्रदेशव्यापी शुभारंभ भी करेंगे। जिला कलेक्टर अरविंद कुमार दुबे ने कल रायसेन में अधिकारियों के साथ बैठक कर इस आयोजन की तैयारियों की समीक्षा की। उन्होंने सभी अधिकारियों को 11 अप्रैल को आयोजित इस राज्य स्तरीय कार्यक्रम के भव्य और गरिमामय आयोजन हेतु आवश्यक निर्देश भी दिए। प्रदेश के महाविद्यालयों में इस वर्ष भी फीस में वृद्धि नहीं की जाएगी। उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने बताया कि कोविड महामारी के संक्रमण को ध्यान में रखते हुए शैक्षणिक सत्र 2022-23 में भी शासकीय और अशासकीय महाविद्यालयों के साथ साथ पारंपरिक स्ववित्तीय पाठ्यक्रम में भी किसी प्रकार के शुल्क की वृद्धि नहीं किए जाने का निर्णय लिया गया है। उन्होंने कहा कि यह लगातार तीसरा वर्ष है जब किसी भी प्रकार की शुल्क वृद्धि नहीं की गई है। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत हितग्राहियों को आवास का आधिपत्य दिए जाने के लिए तीसरी किश्त की राशि 27 करोड़ 36 लाख रुपए जारी कर दी गई है। नगरीय विकास और आवास मंत्री भूपेंद्र सिंह ने बताया है कि ये राशि ग्यारह हजार तीन सौ चालीस आवासों के लिए जारी की गई है। भारतीय प्रबंधन संस्थान इंदौर का आज तेईसवां दीक्षांत समारोह आयोजित किया जाएगा। इस दौरान 740 विद्यार्थियों को प्रबंधन के विभिन्न पाठ्यक्रमों की उपाधि प्रदान की जाएगी। संस्थान के निदेशक प्रोफेसर हिमांशु राय ने बताया कि प्रबंधन पाठ्यक्रम में महिलाओं का प्रतिशत लगातार बढ़ रहा है। इस दीक्षांत समारोह में दो सौ इकसठ छात्राओं की सहभागिता इस बात का उदाहरण है। उन्होंने बताया कि समारोह में हर पाठ्यक्रम में प्रथम और द्वितीय स्थान प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों के अलावा कुछ पाठ्यक्रमों में अव्वल स्थान पर रहने वाली छात्राओं को भी स्वर्ण पदक से सम्मानित किया जाएगा।
महिला जूनियर हॉकी विश्व कप के सेमीफाइनल में कल भारत का सामना तीन बार की चैंपियन नीदरलैंड के साथ होगा। दक्षिण अफ्रीका के पोटचेफस्ट्रूम में चल रहे टूर्नामेंट के क्वार्टर फाइनल में कल भारत ने दक्षिण कोरिया को तीन शून्य से हराकर अंतिम चार में जगह बनाई। उधर नीदरलैंड मेजबान दक्षिण अफ्रीका को हराकर सेमीफाइनल में पहुँचा है। इस प्रतियोगिता का फाइनल मुकाबला 12 अप्रैल को खेला जाएगा। इधर देश में चल रहे आईपीएल क्रिकेट में आज दो मुकाबले खेले जाएँगे। नवी मुंबई में डीवाई पाटिल स्टेडियम में चेन्नई सुपर किंग्स का मुकाबला सनराइजर्स हैदराबाद के साथ होगा। वहीं पुणे में मुंबई इंडियंस के सामने रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की चुनौती होगी। कल मुंबई के ब्रेबॉर्न स्टेडियम में गुजरात टाइटंस ने रोमांचक मुकाबले में पंजाब किंग्स को छह विकेट से हरा दिया। विजेता टीम ने छह विकेट बाकी रहते अंतिम गेंद में 190 रन का लक्ष्य हासिल किया। स्टार खिलाड़ी राहुल तेवतिया ने अंतिम दो गेंदों में लगातार दो छक्के लगाकर गुजरात टाइटंस को शानदार जीत दिला दी। शुभमन गिल ने इस पारी में उनसठ गेंदों में छियानवे रन की पारी खेली। इससे पहले पंजाब किंग्स ने 20 ओवर में नौ विकेट के नुकसान पर एक सौ नवासी रन बनाए। पंजाब किंग्स के लिए लियाम लिविंगस्टोन ने 27 गेंदों में चौंसठ रनों की एक आकर्षक और तेज पारी खेली। गुजरात टाइटंस के लिए राशिद खान ने तीन विकेट लिए। शुभमन गिल को प्लेयर ऑफ द मैच घोषित किया गया। गुजरात टाइटंस की लगातार तीसरी जीत है। उसने प्रतियोगिता में अभी तक कोई भी मुकाबला गंवाया नहीं है। और अब इस बुलेटिन के कुछ समाचार संक्षिप्त में। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर आज दो दिवसीय मुरैना दौरे पर पहुँच रहे हैं। वे जिले में आयोजित विभिन्न कार्यक्रमों में हिस्सा लेंगे। रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय जबलपुर को राष्ट्रीय स्तर पर उत्कृष्ट कामकाज के लिए मध्य भारत में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। आगरमालवा जिले के ग्राम खिंदिया खेड़ी में कल निःशुल्क आयुर्वेद चिकित्सा शिविर का आयोजन कर मरीजों का परीक्षण किया गया। और गुना जिला कलेक्टर ने कल एक बैठक कर हनुमान टेकरी मेले की तैयारियों की समीक्षा की। ये मेला हर वर्ष 16 अप्रैल को आयोजित किया जाता है। और अंत में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। केंद्र सरकार सभी राज्यों को पोषण युक्त चावल उपलब्ध कराएगी। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने दी प्रस्ताव को मंजूरी। मुख्यमंत्री ने कहा, प्रदेश में स्थापित हो रहे उद्योग स्थानीय युवाओं को रोजगार में दें प्राथमिकता। प्रदेश के महाविद्यालयों में इस वर्ष भी नहीं बढ़ाई जाएगी फीस। और जूनियर महिला वर्ल्ड कप हॉकी में भारत पहुंचा सेमीफाइनल में। नीदरलैंड से कल होगा मुकाबला। इस बुलेटिन में इतना ही। अब दें इजाजत। नमस्कार।